Welcome everyone. ITI training officer का जो वैकेंसी आया हुआ है उस पर ये Lecture हमारा फोर्थ है। इसके पहले Lecture 1, 2 और 3 मैं बना चुका हूँ। तो पहले Lecture में मैंने इंट्रोडक्शन ऑफ ड्राइंग, कौन-कौन से उपकरण इंस्ट्रूमेंट हम उसमें यूज करते हैं। दूसरे Lecture में मैंने स्केल, टाइप्स ऑफ स्केल कराया हुआ है और थर्ड Lecture में मैंने अक्षरांकन, जो हम ड्राइंग बनाने के बाद उसमें डायमेंशन देते हैं, उसको बहुत ही व्यवस्थित तरीके से बताया हुआ है। तो यदि आप Lecture 1, 2 और 3 देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, तो वहां से आप Lecture 1, 2, 3 देख सकते हैं। आज के Lecture में जो ड्राइंग का सिलेबस है आपका ITI Training Officer का, उसके अंतर्गत मटेरियल convection एंड सिंबल यानी कि पदार्थों के निरूपण व चिन्ह, इसके अंतर्गत ये वीडियो है। बहुत ही आसान और सीक्वेंस वाइज, और उसके बाद मैंने वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी रखे हुए हैं। तो ये सब, ये सब पढ़ने के बाद मैं आपको जो है वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी कराऊंगा, तो आपको पूरे वीडियो को देखना है यदि आप training officer TO का प्रिपरेशन करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि रेखाएं क्या होती हैं या इंजीनियरिंग लाइन क्या होती हैं। तो इंजीनियरिंग ड्राइंग में आरेखन रचना करने के लिए विविध किस्म की रेखाओं, पदार्थों के निरूपण तथा विविध प्रकार के चिन्हों, संकेतों का आवश्यकता अनुसार प्रयोग किया जाता है। तो जो आप इंजीनियरिंग ड्राइंग जब बनाते हैं तो विभिन्न प्रकार की रेखाएं, प्रतीक और चिन्ह, सिंबल वगैरह आप यूज करते हो। तो ये सब क्या है, ड्राइंग के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और यहाँ से आपसे क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे ऑब्जेक्टिव। तो हम देख लेते हैं कि जो रेखाएं हम बनाते हैं वह कितने प्रकार की होती हैं। तो रेखाएं जो मुख्यतः होती हैं उनकी थिकनेस के आधार पे वो होती हैं आपकी तीन प्रकार की, मोटी रेखा, मध्य रेखा और पतली रेखा। जो आपकी मोटी रेखा रहेगी उसकी जो मोटाई रहेगी, थिकनेस रहेगी, वो रहेगी आपकी वन एम एम और इसको इंग्लिश में हम बोलते हैं थिक लाइन। इसी तरह आपका जो मध्य रेखा रहेगा वो रहेगा उसकी मोटाई जीरो दशमलव पाँच एम एम मिलीमीटर और इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं मीडियम लाइन, इसको हम बोलते हैं मीडियम लाइन। इसी तरह जो पतली रेखा होगी इसको हम बोलते हैं थिन रेखा और इसका थिन लाइन बोलते हैं इसको, और इसका जो मोटाई रहने वाला है आपका वो रहने वाला है पॉइंट थ्री एम एम। और ये सारी की सारी जो आपको जानकारी दी हुई है मोटी रेखा, मध्य रेखा और पतली रेखा के बारे में, ये भारतीय मानक संस्थान द्वारा निर्धारित है। ऐसे ही आपको पढ़ना है, जो निर्धारित किया हुआ है लगभग वही आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। चलिए अब देखते हैं हम कि उपयोग के आधार पर रेखाओं को कितने प्रकार में बांटा गया है। ये तो हो गया आपका थिकनेस के आधार पर। अब हम देखते हैं कि यूज़ के आधार पर रेखाओं को कितने भागों में बांटा हुआ है।
तो उपयोग के आधार पर रेखाओं को जो है object line, construction line, short break line, hidden line, centre line, cutting plane line, long break line, dimension line और छेदक लाइन, इन पार्टों में बांटा गया है। एक एक करके मैं आपको थोड़ा थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ। आपने इससे पहले ड्राइंग बनाया होगा और आप इनको जानते भी होंगे। फिर से हम एक बार इसको थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं ऑब्जेक्ट लाइन क्या होता है। तो आपका जो ऑब्जेक्ट लाइन रहेगा, जो बाहरी सीमा होती है ऑब्जेक्ट की, या जो हमें बाहर से दिखाई देने वाला जो किनारे होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट लाइन बोलते हैं, या उसी को हम आउटलाइन भी बोलते हैं। ये जो डायग्राम यहाँ पर बना हुआ है, इसमें ये जो बी वाला पार्ट है, बी, ये क्या होगा आपका ऑब्जेक्ट लाइन होगा। ये जो आपको दिख रहा है ऐसा, ये क्या हो जाएगा आपका ऑब्जेक्ट लाइन हो जाएगा। अब नेक्स्ट हम देखते हैं कंस्ट्रक्शन लाइन क्या होता है। जब हम ड्राइंग बनाते हैं तो हम कंस्ट्रक्शन लाइन का उपयोग करते हैं। आपको नाम से ही समझ जाना है, जब हम शुरुआत करते हैं ड्राइंग बनाते हैं तो कंस्ट्रक्शन लाइन का प्रयोग करते हैं। इसको हमें ज़्यादा दबाव से नहीं बताना बनाना होता है, कभी-कभी हमें इसको लाइन को हमें मिटाना भी पड़ सकता है। तो जो आपका पार्ट ए हो जाएगा, जो ए करके यहाँ पर शो किया हुआ है ये वाला पार्ट, ये जो लाइन का आपको वर्क दिख रहा है, इस लाइन को हम बोलेंगे क्या, कंस्ट्रक्शन लाइन। इसी तरह शॉर्ट ब्रेक लाइन, ये सबसे इम्पोर्टेंट लाइन है, इससे जो है कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। तो जो आपका शॉर्ट ब्रेक लाइन होता है उसमें जो है हम जब किसी पुर्जे का कटिंग पार्ट दिखाते हैं तो जिगजैग रूप में दिखाते हैं, ऐसा कुछ होता है जेट की तरह। और यदि ठोस के लिए बात की जा रही है तो उसको थोड़ा कर्व सा ऐसा दिखा देते हैं। तो ये जो कर्व यहाँ पे बना हुआ है ये क्या है आपका शॉर्ट ब्रेक लाइन है। इसके बाद हम देखते हैं लॉन्ग ब्रेक लाइन, क्योंकि ये दोनों मिलते जुलते हैं, आपको इनमें थोड़ा सा डिफरेंस रखना है। तो जो आपका लॉन्ग ब्रेक लाइन होता है, जब हमें किसी लंबे भाग को छोटे भाग में दिखाना होता है तो हम क्या करते हैं, उस लंबी रेखा के बीच में हम ऐसे जिग जैग करके ये जेड टाइप का चिन्ह बना के जो है उस लाइन को दिखा देते हैं। यदि आप डायग्राम में देखें इसमें, तो ये जो पार्ट आपका सबसे नीचे दिख रहा होगा, ये सबसे नीचे वाला लाइन, ये आपका जो टाइप है ये लॉन्ग ब्रेक लाइन का है। चलिए अब देख लेते हैं सेंटर लाइन क्या होता है। तो सेंटर लाइन आपका जब किसी भी पार्ट के मध्य भाग को दिखाते समय उसके केंद्र में लाइन हम खींचते हैं तो उसको हम बोलते हैं सेंटर लाइन। और जो सेंटर लाइन होता है आपका, उसका रेशियो आपको याद रखना है पाँच M M to one M M होता है, डैश करते हुए हम बनाते हैं। ये जो आपका जी वाला पार्ट है इस चित्र में बनाया गया है जी वाला पार्ट, आपको देख लेना है इस चित्र को अच्छे से।
सॉरी, ये जो आपको सेक्शन लाइन दिख रही हुई सर्कल के सेंटर से जो हमने ये खींची हुई है, ये पार्ट है आपका डी। ये क्या होता है, आपका सेंट्रल लाइन होता है। इतर, इसी तरीके से अब हम देख लेते हैं डायमेंशन लाइन। तो डायमेंशन लाइन आप ये जो देख रहे हैं, ये जो दर्शाया गया है एरो हेड के साथ एच वाला पार्ट, इसको हम डायमेंशन लाइन बोलते हैं। डायमेंशन जब हम करते हैं, बताते हैं यह कितने एम एम, कितने सेंटीमीटर या मीटर का पार्ट है, तो हम एरो हेड बनाते हैं और लाइन बीच में से हम उसमें लिख देते हैं यहाँ पर कि 20 एम एम, दस एम एम कितना है। अब इसके बाद देखते हैं छेदक लाइन। तो छेदक लाइन क्या होता है आपका, छेदक लाइन जो होता है उसको हम 45 डिग्री पर बनाते हैं। यहाँ पर आपको ये पार्ट दिख रहा होगा, तो यहाँ पर जो ये लाइनें बनी हुई हैं ऐसे ऐसे करके, तो ये 45 डिग्री पर हैं और 2 एम एम का इसमें जो है अंतर है, तो इनको हम बोलते हैं क्षैतिज लाइन। सॉरी, क्षैतिज लाइन नहीं, छेदक लाइन। छेदक लाइन इंग्लिश में बोलते हैं हम सेक्शन लाइन। तो ये सारी की सारी लाइनें हैं, आपको थोड़ा थोड़ा सा इनके बारे में याद रखना है। यदि आपने ड्राइंग बनाया होगा तो आप जानते ही होंगे इसके बारे में। चलिए अब हम देखते हैं पदार्थों, विभिन्न पदार्थों का रूढ़िगत निरूपण। तो आप देख, अब कन्वेंशनल रिप्रेजेंटेशन होता है जो पदार्थों का, वो देखते हैं। उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है और इस चैनल पर 75 वस्तुनिष्ठ रहने वाले हैं आप जिस ट्रेड से एग्ज़ाम दे रहे हैं, और 25 वस्तुनिष्ठ रहने वाले हैं आपके विज्ञान, गणित, सामान्य ज्ञान, तार्किक ज्ञान, बेसिक कंप्यूटर ज्ञान। तो मैं एक PRACTICE SET भी अपलोड करता हूं जिसमें मैं जीके, मैथ, सामान्य विज्ञान, कंप्यूटर और रीजनिंग, ये सारे के सारे वही टॉपिक हैं जो आपके 25 वस्तुनिष्ठ रहने वाले हैं, जो सिलेबस दिया हुआ है पीईबी ने। तो आपको ये PRACTICE SET भी देना है, इससे आपका प्रिपरेशन अच्छा हो जाएगा और इस वीडियो से आपको मदद भी मिलेगी। तो चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, तो आप PRACTICE SET भी दे सकते हैं। चलिए अब देखते हैं कन्वेंशनल रिप्रेजेंटेशन। तो जो आप विभिन्न पदार्थ होते हैं, जैसे कि कोई आपके पास धातु, जैसे कि steel, cast iron, copper, alloy, gun metal, brass, bronze, aluminium, ये या एल्यूमिनियम के एलॉय हैं, तो उसको आप ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे। ये क्या है, एक धातु का टुकड़ा बनाया गया है और इसमें जो सेक्शनिंग की गई है या छेदक रेखाएं जो बनाई गई हैं वो बनाई गई हैं। आपको ये याद रखना है कि एक रेखा से दूसरे रेखा के बीच की दूरी जो होती है वो 2 एम एम रहती है और कोण आपका 45 डिग्री रहता है। इसी तरह लाइट वेट मेटल जैसे कि lead, zinc, tin, white metal. अब ये तो हो गई भारी धातुओं के लिए, हैवी मेटल्स के लिए। और जो लाइट मेटल होते हैं उनमें आपको क्या करना है, दाईं और बाईं दोनों ओर से सेक्शनिंग कर देनी है, तो वो क्या हो जाएगा, वो रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा आपका लाइट वेट मेटल्स के लिए। इसी तरह पैकिंग इंसुलेटिंग मटेरियल जो आपके होंगे जैसे सीसा, पत्थर, पोर्सलिन, मार्बल, तो इसके लिए आपको डैश डैश करके लाइनों से इसको रिप्रेजेंट करना है।
चलिए अब देखते हैं कुछ और हैं, जैसे कि लकड़ी और प्लाईवुड का टुकड़ा है। तो लकड़ी और प्लाईवुड का जो टुकड़ा होगा आपको, आपने देखा होगा लकड़ी कटने के बाद कुछ इस प्रकार की दिखती है, कहीं सर्कल सा, कहीं टेढ़ी मेढ़ी लाइन है, कहीं आपको कभी-कभी कलर भी अलग अलग प्रकार का लाल, वाइट सा, पीला सा दिखेगा। तो इस तरीके से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं लकड़ी या प्लाईवुड को। और पृथ्वी या चट्टान को यदि आपको रिप्रेजेंट करना है तो उसको करेंगे हम, उसका जो उसको कुछ इस प्रकार से हम रिप्रेजेंट करेंगे। ये सब आपको याद कर लेना है, इनको बना के भी देख लेना है। जैसे कोई ब्रिक वर्क हो गया, मैसनरी, कंक्रीट, फायर ब्रिक्स, इन सबको, ईंटों को प्रकार को, फायर ब्रिक को, इन सबको हम इस प्रकार से दर्शाएंगे। पानी, तेल, पेट्रोल या कोई लिक्विड है तो उसको हम डैश डैश करके फ्लैट लाइन से दर्शाएंगे। अब हम देखते हैं जैसे कुछ पाइप या रॉड होते हैं तो उनका कन्वेंशनल रिप्रेजेंटेशन हम देखते हैं। जैसे आई बीम सेक्शन को यदि हम देखते हैं तो आई बीम सेक्शन का जो कन्वेक्शन है वो कुछ इस तरह से दिखता है और इसका जो सेक्शनल साइड व्यू है वो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। इसी तरह चैनल सेक्शन आपको थोड़ा सा याद रखना है कि ये जो आई बीम लिखा हुआ है तो लगभग यह आई शेप में ही दिखेगा आपको, और चैनल सेक्शन आपको लगभग सी टाइप के शेप में दिखेगा और टी सेक्शन टी टाइप के शेप में दिखेगा। तो इनको याद रखना बिल्कुल आसान है, बस आपको एक बार लाइन से स्टेप बाय आगे बढ़ते चलना है टॉपिक में और पूरे वीडियो को अंत तक देखना है। बाद में हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर भी करेंगे। अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं, जैसे कोई वेल्डिंग करते हैं हम किन्हीं दो पार्टों पर, जैसे ये दो पार्टों को हम जोड़ें वेल्डिंग से, तो इसका क्या शेप रहने वाला है, क्या कन्वेंशनल रिप्रेजेंटेशन रहने वाला है वेल्ड जॉइंटों का, तो इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। कभी-कभी आपसे इससे भी रिप्रेजेंटेशन से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं कि फ्लैट क्या होता है, स्क्वायर बट क्या होता है, सिंगल बट क्या होता है। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं फ्लैट। तो फ्लैट जो रहेगा आपका वो एल टाइप के शेप में रहेगा। एक पार्ट ये रहा आपका, एक पार्ट ये रहा। जब इसको हम जोड़ते हैं तो यहाँ पर वेल्डिंग की जाती है, तो कन्वेक्शन इसका कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। इसी तरह स्क्वायर बट, स्क्वायर बट को जब आप जोड़ेंगे, बट मतलब होता है सीधे सीधे दोनों का ऐसा ज्वाइंट लगाना, तो इसका जो ये दिया हुआ है ज्वाइंट और ये दिया हुआ है आपका इसका कन्वेक्शन। इसी तरह single butt, double butt, single U butt, single double U butt, तो इन सब के जो ये कन्वेक्शन है ये याद कर लेने हैं आप, आपको इसको लिख के देख लेना है कि जब एग्ज़ाम में आप से क्वेश्चन पूछा जाए कि डबल बी बट का कन्वेक्शन कैसे कैसा होता है, तो आपको जो दिया जाएगा ऑप्शन उसमें से आपको सही आंसर टिक करना होगा। जैसे ये डबल बट है तो यहाँ पर आप देख लीजिए दो यू ऐसे कुछ बने हुए हैं, तो आपको इनको थोड़ा सा लिख बना के प्रैक्टिस कर लेना है, आप निश्चित ही इसको आसानी से सीख जाएंगे। चलिए अब हम देखते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर।
पहला क्वेश्चन है, अभियांत्रिकी रेखा चित्र में बहुत सी अभियांत्रिकी रेखाओं का प्रयोग होता है, उस रेखा की पहचान कीजिए जो प्रक्षेप रेखा के रूप में प्रयोग होती है। प्रक्षेप रेखा को इंग्लिश में हम बोल सकते हैं प्रोजेक्शन लाइन। तो आपको बताना है ऑप्शन ए, बी, सी और डी में से कौन सा आपका प्रोजेक्शन लाइन है। तो ये जो ऑप्शन टू है आपका लगभग पॉइंट टू एम एम, ये क्या हो जाएगा आपका प्रक्षेप रेखा या प्रोजेक्शन लाइन आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बल्बों का उपयोग लाइन में बहने वाले द्रव के बहाव को नियंत्रित रोकने, बहाव को रोकने तथा नियंत्रित करने में होता है। बल्ब बहुत प्रकार के होते हैं। चित्र में दर्शाए गए गेट बल्ब के संकेत को पहचानिए। तो गेट बल्ब का हमें क्या बताना है, संकेत बताना है। तो ये चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, तो इसमें से जो ऑप्शन ए है आपका राइट हो जाएगा। आपको याद रखना है यहाँ पे ये ऐसा कुछ बना हुआ है, तो इसमें ये जो बीच में ये ऐसा टी टाइप का बल्ब लगा हुआ है, इससे को यदि हम रोल करते हैं, घुमाते हैं तो बंद होगा बल्ब और चालू भी होगा। तो आपको ऐसे इसको याद करना है रिलेट करके, जिससे कि एग्ज़ाम तक आपको आसानी से याद रहे और उसको आप आसानी से टिक कर पाएँ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कुछ मानक मेंबरों में रूढ़िगत ब्रेक चित्र में दिखाए गए हैं, चैनल काट में रूढ़िगत ब्रेक को पहचानिए। तो आपको चैनल काट में रूढ़िगत ब्रेक को पहचानना है। आपको थोड़ा सा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। चैनल काट बोला हुआ है, अभी मैंने इसी वीडियो में आपको बताया था कि चैनल काट जो होता है आपका वो सी टाइप का दिखता है। तो इसमें देख लें आप सी टाइप का कौन सा दिख रहा है, तो ना ये दिख रहा है, ना ये दिख रहा है, ना ये दिख रहा है, ये I type का दिख रहा है और ये सी टाइप का हमें लगभग दिख रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। आईएस के अनुसार पदार्थों के विभिन्न रूढ़िगत संकेत होते हैं। एक सीसा धातु के लिए प्रयुक्त होने वाला रूढ़िगत संकेत आपको पहचानना है। जो मैंने अभी आपको बताए थे सिंबल, आपको अब बताना है कि इसमें से सीसा धातु का कौन सा होगा। तो जो सीसा धातु है वो आपकी लाइट वेट धातु में आती है। तो लाइट वेट धातु की जब आप सेक्शनिंग करते हैं, छेदक रेखाएं बनाते हैं, तो पहले ऐसी और फिर ऐसी, तो आप ऑप्शन में देख लीजिए, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चित्र में विभिन्न प्रकार की लीफ स्प्रिंगों के रूढ़िगत संकेत बनाए गए हैं। एक बिना आंख केंद्रीय बंध के साथ वाली लीफ स्प्रिंग का रूढ़िगत संकेत पहचानिए। आपको बिना आंख वाली बोला हुआ है तो ये दो ऑप्शन तो आपके वैसे ही गलत हो जाएंगे। ये आंख के चिन्ह होते हैं आपके कि यहाँ आपको बिना आंख वाला बताना है। तो अब इस ये दो में से जो है आपको देखना होगा। तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। ये चिन्ह जो होता है वो क्या होता है आपका बिना आंख केंद्रीय बंद वाला लीफ स्प्रिंग होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अभियांत्रिकी में विभिन्न प्रकार की रेखाओं को उनके उपयोग के संबोधित किया जाता है। छिपे हुए किनारों को बनाने के लिए किस रेखा का प्रयोग किया जाता है? तो आपको याद रखना है, जब आप छिपे हुए किनारे की बात करते हैं तो आप कैसे बनाते हैं, ऐसे ऐसे डैश डैश करके बनाते जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए ही आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अभियांत्रिकी रेखा चित्र में ऊर्ध्वाधर क्षैतिज कोण पर झुकी हुई टेढ़ी मेढ़ी वक्र रेखाओं का प्रयोग हो सकता है। उस रेखा को दर्शाओ जो सदैव अपनी दिशा बदलती रहती है। तो इसमें से आपको बताना है ऐसी कौन सी जो है आपको रेखा दिख रही है इन चार ऑप्शन में से जो सदैव अपनी दिशा बदलती रहे। तो इसका जो राइट हो जाएगा आपका, सदैव दिशा बदलती रहेगी आपकी, वो तो ऑप्शन नंबर सी ही आपका हो जाएगा। इसको तो आप आसानी से बना सकते हैं। इंजीनियरिंग ड्राइंग में मुख्यतः कितने प्रकार की रेखाओं का प्रयोग किया जाता है? तो आठ प्रकार की रेखाओं का उपयोग किया जाता है इंजीनियरिंग ड्राइंग में। इंजीनियरिंग ड्राइंग का मुख्य आधार क्या है? रेखाएं, शब्द, ए और बी दोनों। तो ड्राइंग का मुख्य आधार क्या है? रेखाएं आपका। तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो सरल रेखाओं का प्रतिच्छेद क्या कहलाता है? जैसे कोई दो रेखाएं हैं, ये प्रतिच्छेद कर रही हैं, तो इनके प्रतिच्छेद को हम क्या बोलेंगे? बिंदु, रेखा, आयत। तो इसको हम बोलेंगे बिंदु, पॉइंट। ऑप्शन क्वेश्चन बारह का ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, चित्र में विभिन्न प्रकार की हेलिकल स्प्रिंगों के रूढ़िगत संकेत दर्शाए गए हैं। आईएस के अनुसार हेलिकल टेंशन स्प्रिंग का रूढ़िगत संकेत आपको बताना है। तो ये जो आपका हेलिकल का टेंशन स्प्रिंग होता है, तो टेंशन का मतलब होता है आपका, टेंशन का मतलब आपको याद रखना है कुछ इस प्रकार से, ये वस्तु में बाहर की ओर फोर्स लगाना मतलब खींचना, तो खींचना आपका टेंशन आ जाएगा। ये आपको देखना है स्प्रिंग है कौन आपका कंप्रेस है कौन टेंशन में है। तो ये देखिए, ये इसके अपेक्षा बाकी सब जो है कंप्रेस लग रही हैं, जैसे उनको दबाया गया हो, चाहे ये हो आपका, चाहे ये हो, चाहे ये हो, ये जो है खिंचा हुआ लग रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। इनको आप याद भी कर सकते हैं या इनको समझ के भी उत्तर दे सकते हैं यदि आपने उनको एक बार पढ़ के रखा है तो, कि आप जानते हैं कि टेंशन और कंप्रेशन क्या होता है। तो टेंशन मतलब होता है खींचना और कंप्रेशन का मतलब होता है दबाना। कंप्रेशन मतलब जो आपका, जैसे कोई ये ऑब्जेक्ट हो गया तो इसको ऐसे करना और इसको बाहर खींचना, टेंशन आ जाएगा और ये कंप्रेशन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक समतल सतह को रेखांकित करने के लिए उचित प्रकार है। तो जो समतल सतह है उसको आप कैसे रेखांकित करेंगे? ये तो होगा नहीं, ये तो आपको धातुओं के जो सेक्शनिंग करते हैं ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा आपका।
इस रेखा का नाम बताइए। ये जो आपको डायग्राम यहाँ पे बनाया हुआ है, तो ये जो डेड डैश करके रेखा बनी हुई है, इसको आपको बताना है। तो क्या हो जाएगा? आदर्श रेखा, तिरछी रेखा, वक्र रेखा, या इनमें से कोई नहीं। तो जो आदर्श रेखा हो जाएगा ये आपका। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। आईएस के अनुसार विभिन्न प्रकार के रूढ़िगत संकेत पदार्थों के होते हैं। एक कास्ट आयरन धातु के लिए प्रयुक्त रूढ़िगत संकेत को पहचानिए। कास्ट आयरन क्या आ जाएगा आपका? हैवी मेटल में आ जाएगा, मतलब सीधा सा ये आपका धातु हो गया, ये मान लिया कास्ट आयरन हो गया, तो इसको ऐसे ऐसे सेक्शन कर देते हैं 45 डिग्री पर, तो ये ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा आपका। तो ये हो जाएगा आपका हैवी मेटल में कास्ट आयरन का, जो हमने अभी सिंबल पढ़ा था इसी वीडियो में। इस कार्ड का नाम बताइए। तो इस कार्ड को आपको देखते ही समझ जाना है, ये सी टाइप का दिख रहा है। सी का मतलब होता है चैनल सेक्शन, तो ऑप्शन नंबर ए ही इसका भी राइट हो जाएगा। यहाँ पर ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और ये जो टॉपिक था आपका मटेरियल कन्वेक्शन एंड सिंबल, ये समाप्त होता है। प्रतीक और चिन्ह ड्राइंग के ये समाप्त होते हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर करना है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट Lecture में। Thanks for watching.